तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। टेक्निकल सोबन में आपका एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों आज हम करने वाले हैं इस 12 वाट के एलईडी बल्ब को रिपेयर। आप देख सकते हैं ये इस प्रकार का एलईडी बल्ब है। आपके पास भी इस प्रकार के एलईडी बल्ब बहुत बार आए होंगे रिपेयर करने के लिए। तो आज हम जानेंगे इसमें क्या फॉल्ट है और दोस्तों किस तरह का फॉल्ट हमारे एलईडी बल्ब में होता है और हमें किस प्रकार से उसको रिपेयर करना है। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले मैं आपको इसको एक बार जला के दिखा देता हूँ। देखिए ये मेरी लाइन है दोस्तों, यहाँ पर मैं इस एलईडी बल्ब को पहले लगाता हूँ। देखिए ये इसमें जो बेसिकली जो समस्या है दोस्तों, कस्टमर मुझे बताया था दोस्तों, ये blinking करता है। ठीक है, blinking करता है और कभी जलता है और कभी बुझता है। ठीक है, तो मैं आपको दिखा दूं एक बार इसका। देखिए डिफ्यूजर मैं निकाल के आपको दिखाता हूँ। देखिए ये देखिए कभी जल रहा है, देखिए अभी जल रहा है, फिर थोड़ी देर में बंद हो जाएगा और कभी-कभी बिल्कुल भी जलता नहीं है। ठीक है, तो इस प्रकार की दिक्कत अगर आपके एलईडी बल्ब में आ रही है तो आज की वीडियो सिर्फ आपके लिए ही होने वाली है। ठीक है, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिए दोस्तों। मैं ये नहीं बोलता कि आप इस वीडियो को लाइक करिए, लेकिन अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है और कुछ सीखने को आपको इसमें मिलता है तो लाइक का बटन ज़रूर दबाइएगा। तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो शुरू करते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इसका डिफ्यूज़र निकालेंगे। देखिए डिफ्यूज़र निकालने के बाद हमें यहाँ पर जो दिख रहा है, I hope आप लोग देख पा रहे होंगे। देखिए यहाँ पर mcpcb लगी हुई है, देखिए, और इसमें से एक जो S M D L E D है दोस्तों, ये वाली आप देख सकते हैं। देखिए ये वाली जो S M D L E D है यहाँ से इसमें निकाल रखी है। ठीक है, ये आप देख सकते हैं दोस्तों, यहाँ से निकाल रखी है। ठीक है, हो सकता है इसी की वजह से ये दिक्कत हो रही हो, लेकिन अब हम क्या करेंगे, अब हमें पता ये करना है दोस्तों, जो हमारी दिक्कत है दोस्तों वो इस S M D L E D की है, ये mcpcb की है, या फिर ये इसमें जो ड्राइवर लगा है दोस्तों उसकी है। ठीक है, तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इस एस एम डी को चेक करेंगे। तो मैंने देखिए यहाँ पर मैं इसको रख देता हूँ, देखिए इस प्रकार से मैंने रख दिया है। अगर आप हमारे चैनल के साथ जुड़े हैं, अगर आप हमारी वीडियो निरंतर देखते हैं दोस्तों, तो आपको पता होगा मैंने इन एसएमडी को चेक करने के लिए एक ये टेस्टर बनाया था। देखिए अगर आपने नहीं देखा वो वीडियो, आ, कहीं किसी वजह से अगर मिस हो चुकी है तो आप हमारे चैनल पे जाइए और इसको किस प्रकार से बना रखा है वो आप देख सकते हैं और आसानी से इसको बना सकते हैं। देखिए इसको बनाने से बहुत ज़्यादा फ़ायदा है दोस्तों, आपको बल्ब खोलने की ज़रूरत नहीं रहेगी और आपको आसानी से पता चल जाएगा कि हमारी जो दिक्कत है वो कहाँ पर है। ठीक है, तो देखिए ये किस प्रकार से काम करता है। देखिए जैसे कि मैं इसमें देखिए इसको दोनों को टच करूंगा दोस्तों, ये हमारा एलईडी बल्ब ग्लो करेगा, यानी कि ये इंडक्टर हमारा ग्लो करेगा। ठीक है, तो इससे क्या होगा दोस्तों, इससे हम सारे एसएमडी अपनी चेक कर सकते हैं। देखिए कैसे चेक करेंगे, जो एसएमडी हमारी ख़राब होगी तो वो नहीं जलेगी, वो हम इससे पता करेंगे। देखिए किस प्रकार से हम चेक करते हैं। देखिए सभी एसएमडी एलईडी में हम इस प्रकार से लगाएंगे। देखिए एलईडी बल्ब भी ग्लो कर रहा है और हमारी एसएमडी नहीं जल रही है। देखिए ये देखिए इस प्रकार से जल रही है। ठीक है, तो ये देखिए सारी एसएमडी हमारी, इसको, इसको हमने देखो, इसको हमने जलाया, ये तो नहीं जली, लेकिन हमारी सारी एसएमडी इसमें जल रही है। देख यानी कि दोस्तों जो हमारा जो ये वाले एसएमडी है ना, देखिए ये वाले एसएमडी जो है वो इसमें ख़राब है, देखिए। ठीक है, ये आप देख सकते हैं, ये देखिए जैसे ही हमने इस पर टच किया पूरी हमारे mcpcb glow हो गई। देखिए ये देखिए इस प्रकार से हमारी ये जल रही है, ठीक है। तो इस प्रकार से आप पता कर सकते हैं कि हमारी खराबी कहाँ पर है, S M D L E D में है या फिर हमारा जो ये ड्राइवर है उसमें है। देखिए अगर हमें पता नहीं चलता, अगर हमने ये इक्विपमेंट नहीं बनाया होता दोस्तों, ये टेस्टर नहीं बनाया होता, तो हमें पता नहीं चलता कि हमारी खराबी कहाँ है और हम सारी जो ये है ना, हम अपना ड्राइवर भी इसमें निकालते और फिर हमें ज़्यादा इसमें मेहनत करनी पड़ती है। अब हमें पता चल गया है सिर्फ ये वाली एस एम डी हमारी ख़राब है। देखिए तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों ने देख लिया कि ये जो हमारा एलईडी बल्ब है ये ओके हो चुका है। केवल इसमें आप दिक्कत क्या हुई होगी ये देखिए, मैं आपको दिखा दूं। पहले ये blinking कर रहा था, जब हमने शॉर्ट किया तो ये रेडी हो चुका है। कहाँ से हुआ मैं आपको बताऊंगा आगे। ये आप देख सकते हैं पहले अभी हमारा बल्ब एकदम ओके हो चुका है, ठीक है। अब इसमें क्या दिक्कत हुई होगी दोस्तों, इसमें केवल ड्राई सोल्डरिंग की दिक्कत थी हमारी, ठीक है। ड्राई सोल्डरिंग की प्रॉब्लम इसमें हमें देखने को मिली थी, इसलिए जैसे हमने इसको टच किया ये हमारा सही हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, एक बार आप इसको देख लीजिए, सही से देख लीजिए इसको। आप देखिए इसमें आपको बहुत से जो S M D L E D है दोस्तों वो काफ़ी काले काले से लग रहे हैं। देखिए अगर हम क्या देखिए इसमें एक तो पहले से शॉर्ट कर रखा है, तो दूसरे वाले S M D L E D है वो भी काफ़ी वीक इसमें हमें देखने को मिल रही है, ठीक है। जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया था, अगर हम इसी को चला चलाएंगे तो ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो हम क्या करने वाले हैं, अब हम इस, इस जो ये mcpcb है इसको निकालेंगे और उसकी जगह एक नई S mcpcb इसमें लगाने वाले हैं, ठीक है। mcpcb को किस प्रकार से रिपेयर करना है आप मुझे कमेंट कीजिए, मैं आपके लिए एक सेपरेट वीडियो ज़रूर बना दूंगा, ठीक है। लेकिन अभी हम क्या करेंगे, अभी हम इस mcpcb को चेंज करने वाले हैं, ठीक है। तो चलिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा दोस्तों, यहाँ से हम इनको इसको डिसोल्डरिंग कर देंगे। देखिए ये देखिए हमारा डिसोल्ड हो चुका है। अब हम क्या करेंगे दोस्तों, ये जो हमारी पत्ती है इसको निकाल देंगे बाहर। देखिए अभी देखिए दोस्तों ये जो हमारे mcpcb है काफ़ी टाइट हो रखी है क्योंकि इसको ग्लू से चिपकाया गया है, ठीक है। तो अभी थोड़ा निकालने में हमें दिक्कत हो सकती है इसको, लेकिन आराम से ये निकल जाएगी, थोड़ा कोशिश करने पर। ये देखिए ये हमारी निकल चुकी है बाहर, ठीक है। ये आप देख सकते हैं। इसको भी रिपेयर करूँगा मैं, ठीक है। इसको भी आप एकदम नहीं बना सकते क्योंकि ये, ये जो हमारी mcpcb है काफ़ी अच्छी क्वालिटी की है दोस्तों, ठीक है। हम इसको भी रिपेयर करने वाले हैं। आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करिए, जितनी ज़्यादा कमेंट आएगी दोस्तों मैं उतनी ही जल्दी इसकी वीडियो आपके लिए लाऊंगा, ठीक है। आप यहाँ देख सकते हैं आप, ये हमारे दो वायर हो गए प्लस और माइनस के, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, देखिए ये मेरे पास सेम, सेम एक mcpcb है, ठीक है। ये देखिए सेम है बिल्कुल, तो मैं इसी को इसमें लगाने वाला हूँ। अब सबसे पहले मैं क्या करूँगा, देखिए एक बार जो इसमें जो पेस्ट लगा हुआ है इसको थोड़ा साफ़ कर लेंगे हम, क्योंकि हम पेस्ट के ऊपर पेस्ट लगाएंगे तो सही से ये बैठेगा नहीं mcpcb, ठीक है। तो हम एक बार इसको साफ़ कर लेते, देखिए। अब हम क्या करेंगे, इसी सिलिकॉन पेस्ट को इस mcpcb के पीछे लगाएंगे, ठीक है। इस mcpcb में दोस्तों मैंने सिलिकॉन पेस्ट सही से लगा दिया है। अब इस प्रकार से इसको लगाइए, ज़्यादा लगाने की ज़रूरत नहीं है, आप थोड़ा सा इसको लगा लीजिए, काम इसमें हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, इस प्रकार से इसको लगाने वाले हैं इसमें, जैसे कि जैसे दोस्तों ये पहले इसमें फिक्स हुआ था, सेम इसी प्रकार हम इसमें अब भी इसको फिक्स करने वाले हैं। देखिए ये इसमें बैठ चुका है। अब हम इसको पाँच से दस मिनट इसको रखेंगे दोस्तों, ये अपने आप में इसको चिपका लेगा, ठीक है। यानी कि इस प्लेट के साथ जो हमारी टिक्की है वो माउंट आराम से हो जाएगी, ठीक है। कोई भी दिक्कत होने वाली हमें नहीं है। तो चलिए थोड़ा सा हम वेट करेंगे। तो चलिए दोस्तों काफ़ी देर हो जाएगी अगर हम इसको सूखने का वेट करेंगे तो ये तो बाद में सूखता रहेगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इसको किस प्रकार से हमें लगाना है, ठीक है। यहाँ देख सकते हैं आप, एक प्लस और एक माइनस का यहाँ पर निशान दे रखा है आपको mcpcb में, ठीक है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, रुक जाइए एक मिनट। हाँ ये देखिए यहाँ पर एक प्लस का निशान है, ये वाला प्लस का निशान है और ये वाला माइनस का निशान है, ठीक है। यहाँ पर एक देखिए एक, एक ब्लैक वाला वायर है और एक रेड वाला वायर है। देखिए यहाँ पर दो वायर है, एक ब्लैक वाला और एक रेड वाला, ठीक है। तो रेड वाले का हम मिलाएंगे दोस्तों यहाँ पर प्लस वाले में, इस प्रकार से लगा देंगे इसको प्लस वाले में, ठीक है। और जो ब्लैक वाला है उसको इस प्रकार से माइनस में लगा देंगे। देखिए तो दोस्तों फाइनली आप लोग देख सकते हैं जो हमारा mcpcb है वो सही से सोल्डरिंग हो चुकी है, ठीक है। अभी ये देखिए चिपकी नहीं है, थोड़ा सा ऊपर नीचे हो रही है, देखिए अभी हो रही है, क्योंकि अभी इसको हमने टाइम दिया नहीं चिपकने के लिए, इसीलिए इस प्रकार की थोड़ा दिक्कत कर रही है। लेकिन अभी दस पंद्रह मिनट के बाद दोस्तों सही से चिपक जाएगी, ठीक है। तो अब हम इसको चेक करके दिखाएंगे आपको कि किस प्रकार से इसकी ब्राइटनेस है और किस प्रकार से ये हमने रिपेयर करी है, ठीक है। तो आप भी इसी प्रकार से इसको रिपेयर कर सकते हैं। देखिए ये मैंने लगा दिया लाइन में और मैं इसको स्विच करता हूँ ऑन। ये आप देख सकते हैं एकदम ज़बरदस्त ये ग्लोविंग के साथ ग्लो हो रहा है, एकदम दोस्तों ज़बरदस्त ये ग्लो हो रहा है। तो चलिए एक बार मैं इसकी कैप इसमें लगा देता हूँ, इसके बाद देखते हैं। देखिए काफ़ी पुराना हो चुका था इसका जो यहाँ पर है ना, देखिए डिफ्यूज़र भी इसका टूट चुका है। देखिए तो हम इसको डिफ्यूज़र दोबारा लगाने की कोशिश करते हैं।
चलिए अभी ये लग चुका है दोस्तों, तो आपको मैं दोबारा इसको एक बार चेक करा देता हूँ। ये देखिए ये हमने लगा दिया है और अब मैं स्विच ऑन करता हूँ दोस्तों। ये आप देख सकते हैं जो इसकी ब्राइटनेस है ये काफ़ी बेहतरीन और बहुत ही ज़बरदस्त इसकी ब्राइटनेस हमें देखने को मिल रही है। देखो आप अपने घर पे ही बल्ब रिपेयर करना चाहते हैं तो आप आराम से सीख सकते हैं। अगर कहीं पर भी कोई दिक्कत है, आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो आप मुझसे कमेंट ज़रूर कर सकते हैं दोस्तों। हाँ दोस्तों, अगर आपको इस प्रकार के mcpcb चाहिए, चाहे वो 12 वाट की हो, चाहे वो 9 वाट की हो, चाहे वो 7 वाट की हो, तो आपको मैं प्रोवाइड कराने की कोशिश करूंगा। तो अगर आप मेरे सब्सक्राइबर हैं और आप हमारे वीडियो देख के काम सीख रहे हैं तो मैं थोड़ी बहुत आपकी हेल्प इतनी करा दूंगा, आपको इस प्रकार के mcpcb सेंड कर दूंगा, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं है, जो भी चार्ज लगेगा वो आपको मैं बता दूंगा दोस्तों। हाँ इतना ज़रूर है कि मैं आपको जो मार्केट रेट है उससे भी बहुत कम दाम पे आपको दे दूंगा, ठीक है, क्योंकि आप अपने घर पर ही इसको काम कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो आपको कैसी लगी हमें ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगी तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए, अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिए। तो चलिए मिलते हैं बहुत ही जल्द एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।